आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ झटपट 10 मिनटों में बनने वाली soya biryani की रेसिपी। यकीन मानिए ऐसा स्वाद आएगा इसमें जैसे आप कहीं रेस्टोरेंट में बैठ के बिरयानी खा रहे हो।
एक
एकदम ही जूसी और खिली खिली बिरयानी बनाने की ट्रिक मैं आपके साथ शेयर करूंगी। 10 मिनटों में इंस्टेंट कुकर में ही बना के हम इसे तैयार करेंगे।
करूँगी।
मेन बात तो ये घर में ही पड़े इंग्रेडिएंट्स के साथ इसे बनाएंगे। तो चलिए हमारी ये खिली खिली soya biryani की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
हाय एवरीवन, मैं हूँ लीना। स्वागत है आपका मेरे चैनल recipes by Leena में। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो एकदम ही जूसी बिरयानी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बॉल लिया है। बॉल में मैं 1 कप soya chunks के डाल रही हूँ। यहाँ मैंने मीडियम साइज़ के सोया चंक्स लिए हैं। उसमें मैं गर्म पानी डाल के इसे सोक कर रही हूँ। इसे 15 से 20 मिनट के लिए हम गर्म पानी में सोक कर देंगे। सोक करने से क्या होगा ना कि ये अच्छे से फूल के तैयार हो जाएंगे। तो चलिए इन the mean while हम नेक्स्ट मैरिनेशन कर लेते हैं। एक बॉल में मैं आधा कप दही का ले रही हूँ। इसमें मैं आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दूंगी। आधा चम्मच से भी कम मैं इसमें हल्दी डालूंगी। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ मैं इसमें आधा चम्मच। आधे चम्मच से भी कम मैं इसके अंदर कोरिएंडर पाउडर डाल रही हूँ। गरम मसाला डाल देंगे। आधा चम्मच मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। 1 चम्मच मैं इसके अंदर बिरयानी मसाला डाल रही हूँ। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। दही में सारे मसाले को हमें अच्छे से मिक्स करना है। देखिए हमने सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। 2 से 3 मैंने लंबी लंबी हरी मिर्च काट के इसमें डाली है। ये पुदीने के पत्ते मैं डाल रही हूँ इसके अंदर। इसका बिरयानी में बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो चलिए इसे साइड पे रख देते हैं और सोया चंक्स को चेक कर लेते हैं। तो देखिए सोया चंक्स हमारे अच्छे से फूल के रेडी हो गए हैं। मैं हाथों से प्रेस करके देख रही हूँ, ये एकदम से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे ना, इसे स्क्वीज़ कर देंगे। इसे अच्छे से हाथों में लेके हम इसका पानी बिल्कुल ही निकाल देंगे। इसे अच्छे से स्क्वीज़ कर देंगे। देखिए इस तरह से निचोड़ते हुए मैं सारा पानी इसका निकाल रही हूँ। पानी निकालने से क्या होगा ना, इसके अंदर जो भी कड़वापन होता है वो भी निकल जाएगा और हमारा जो मैरिनेशन होगा वो अच्छे से इसके ऊपर हो पाएगा। तो अब मैं इस सोया चंक्स को दही के मैरिनेशन में डाल रही हूँ। सारे चंक्स को मैंने अच्छे से दही में डाल लिया है। ये मैंने एक बड़े साइज़ का आलू लिया है, इसे मैंने मोटा मोटा काट लिया है, इसे भी मैं इसमें डाल रही हूँ। एक मीडियम साइज़ का गाजर लिया है मैंने, इसे भी मैंने रफली चॉप करके इसमें डाल दिया है। आप चाहें तो गाजर को स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। सारे मसालों में और दही में हम सोया चंक्स को और आलू और गाजर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इस तरह से मिक्स करना है कि सारा हमारा जो दही में कोटिंग है वो अच्छे से हो जाए। देखिए मैंने इसे अच्छे से दही के मैरिनेशन में मिक्स कर लिया है। तो यहाँ सोया चंक्स पे, आलू पे, गाजर पे अच्छे से दही की कोटिंग हो चुकी है। तो चलिए बिरयानी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो अब मैं एक कुकर लूँगी। कुकर में मैं थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ। 1 चम्मच मैं इसमें देसी घी का डालूंगी। देसी घी में बिरयानी बहुत ही अच्छा टेस्ट देती है। आधा चम्मच मैं इसमें जीरा डाल रही हूँ।
दालचीनी डाल देंगे। ये मैंने 1 मोटी इलायची, 2 छोटी इलायची, 5 से 6 दाने काली मिर्च के, लौंग और एक मैंने जावित्री का टुकड़ा लिया है, ये मैं इसमें डाल रही हूँ। 2 तेज पत्ते के डाल देंगे। इन सभी खड़े मसालों से ना बिरयानी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। गैस की फ्लेम हमें यहाँ पे मीडियम टू लो रखनी है। अब मैं इसके अंदर थोड़ी सी हींग का डाल रही हूँ। ये लंबा लंबा प्याज मैंने काट लिया है, 2 मीडियम साइज़ के प्याज मैंने लिए हैं। इसे अच्छे से मैं इसके अंदर भून लूँगी। बहुत ज़्यादा लाल भी हमें प्याज को नहीं करना है। हल्का गुलाबी कलर आने तक मैं इसे स्टर करूँगी। अब इस स्टेज पे मैं क्या करूँगी ना, इसमें आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूंगी। अदरक लहसुन हमने पहले भी डाला था तो उसी के अकॉर्डिंगली आप डालिएगा। तो अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब मैं इसे हल्का लाल होने तक अच्छे से भून लूँगी। जब हमें लगे कि हमारे प्याज में अच्छे से कच्चापन दूर हो गया है तो हम इसके अंदर टमाटर ऐड कर देंगे। देखिए प्याज में हमारे अच्छे से कच्चापन दूर हो गया है और इसके अंदर हल्का लाल कलर भी आ गया है। मैं इसे आपको पास से दिखाती हूँ। तो अब हम इसके अंदर टमाटर ऐड करेंगे। रफली चॉप 2 मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं मैंने। अच्छा, टमाटर को ना हमें बहुत ज़्यादा मेल्ट नहीं करना है इसके अंदर, हमें सिर्फ इसे 1 से 2 मिनट ही चलाना है। तो टमाटर को मैंने यहाँ पे अच्छे से 2 मिनट चला लिया है। यहाँ गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है। अब हम इसके अंदर अपने मैरिनेटेड सोया चंक्स को डाल देंगे। खड़े मसालों की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मेरे किचन में। तो चलिए इसके अंदर सोया चंक्स को डाल देते हैं। तो सारे मैरिनेटेड सोया चंक्स को मैं इसमें ऐड कर दूंगी। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे। अच्छा, बहुत ज़्यादा इसे नहीं भूनना है, सिर्फ हम इसे 2 मिनट के लिए ही प्याज और टमाटर में मिक्स कर देंगे। अब मिक्स करने के बाद हम इसे कुकर में चारों तरफ फैला देंगे। फैलाने के बाद इसके अंदर हम अपने चावल ऐड करेंगे। चावल को मैंने आधा घंटा पानी में भिगो दिया था। मैं यहाँ पे बासमती राइस का यूज़ कर रही हूँ। आधा घंटा ही पानी में भिगोना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं भिगोना है। अदरवाइज़ क्या होगा ना कि चावल हमारे सारे टूट जाएंगे और वो खिचड़ी की तरह बन जाएंगे। तो बासमती राइस को मैं इसके ऊपर अच्छे से फैला रही हूँ। आप बिलीव कीजिए, इस तरह की बिरयानी अगर आप बना के तैयार करेंगे ना, आप हमेशा इसी तरह की बिरयानी बनाना पसंद करेंगे और ये झटपट से 10 मिनटों में बन के तैयार हो जाती है। अब इसके ऊपर मैं आधा चम्मच नमक का डाल रही हूँ, क्योंकि नमक वैसे तो हमने पहले भी डाला था बट चावलों में नमक थोड़ा कम रह सकता है। इसके बाद मैं इसके ऊपर थोड़ा सा बिरयानी मसाला फिर से ऐड कर दूंगी। भुना हुआ जीरा डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच इसमें। अब हम चम्मच से ना इसे हल्का हल्का सा मिक्स कर देंगे। हम इस तरह से मिक्स करेंगे कि हमारी कोटिंग चावलों के ऊपर ही रहे। इसके ऊपर मैं पुदीने के पत्ते ऐड कर रही हूँ। चारों तरफ मैंने पुदीने के पत्ते फैला दिए हैं। अब मैं इसके ऊपर फ्राइड अनियंस डाल रही हूँ। ये मैंने पहले से ही फ्राई करके रख लिए थे।
आधा कप मैंने दूध लिया है। दूध के अंदर मैंने थोड़ा सा कलर डाला है। अब इसके ऊपर मैं इसको फैला दूंगी। आप चाहें तो दूध में केसर को डाल के भिगो के भी रख सकते हैं। तो इस तरह से मैंने दूध को अच्छे से इसके ऊपर फैला दिया है। तो अब हम इसके ऊपर 2 से 3 चम्मच घी के डालेंगे। घी का स्वाद बिरयानी में गाइस बहुत ही अच्छा आता है। तो लास्ट अब इसमें पानी डाल देते हैं। पानी की मात्रा का बहुत ध्यान रखना है। जैसे मैंने 1 गिलास चावल लिया है तो मैं सिर्फ 1.25 गिलास इसमें पानी डालूंगी, क्योंकि आधा कप मैंने इसमें दूध भी डाला था और इसमें दही भी ऐड है, तो दही में भी बहुत मॉइस्चर होता है। तो फोक से इसे हम हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे और कुकर को बंद कर लो फ्लेम पे हम इसे 1 सीटी आने तक पकाएंगे और जब इसका प्रेशर बिल्कुल ही निकल जाए तभी हम इसे खोलेंगे।
देंगे।
तो 1 सीटी आ चुकी है। चलिए बिरयानी को चेक कर लेते हैं। वाओ, आप देख सकते हैं कितनी ही बढ़िया हमारी बिरयानी बनके तैयार हुई है। अब हम इसे फोक से पफ अप कर लेंगे। अच्छे से मैं इसे साइडों से आराम से पफ अप करूंगी ताकि हमारे चावल टूटे भी ना। देखिए कितनी ही बढ़िया हमारी खिली खिली बिरयानी बनके तैयार हुई है। एकदम से पानी हमारा चावलों में सोख चुका है। देखिए एक एक दाना हमारी बिरयानी का अलग बना है। तो 5 से 10 मिनट के लिए इसे ऐसे ही ढक के छोड़ देंगे, उसके बाद ही हम इसे सर्व करेंगे। तो लीजिए हमारी soya biryani बनके तैयार है। तो आप भी प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी बिरयानी बनके तैयार होती है और 10 मिनटों में तैयार हो जाती है।
और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको मेरी आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट रेसिपी में।